हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। दोस्तों, आप सबने तो आलू से बनी कटलेट, अंडा से बना कटलेट बहुत खाए होंगे। एक बार मेरे बताए हुए तरीके से पनीर से बना हुआ कटलेट खा के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा, क्योंकि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी ना करते हुए आज के Paneer Cutlet को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने कटलेट बनाने के लिए क्या क्या लिया है। मैंने यहाँ पे दो प्याज को बारीक करके काट लिया है, साथ में लिया है दो टमाटर, इसको भी काट लिया है। इसके साथ मैंने लिया है थोड़ा सा अदरक, इसको कूट लिया है। यह है दो मिर्ची, इसको भी काट लिया है। और इसके साथ लिया है एक पाव पनीर। ये बहुत ही फ्रेश पनीर है। आप जब भी कटलेट बनाए एकदम फ्रेश पनीर लें। अभी हम लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। और तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा गोटा जीरा, ऊपर से डालेंगे काटा हुआ प्याज। और प्याज को डालने के बाद इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे, जब तक कि इसमें हल्का सा गोल्डन कलर ना आ जाए। ये देखिए दोस्तों, हमारे प्याज में बहुत ही अच्छा कलर आ गया है। अभी हम इसमें अदरक का पेस्ट को डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा हरी मिर्ची, जिसको हमने काट के रखा था, इसको भी इसमें मिला के हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है, आप देख सकते हैं। अभी हम इसमें डालेंगे काटा हुआ टमाटर। तो चलिए इसमें टमाटर को डाल देते हैं। ये हमने डाल दिया टमाटर। अब हम इसको भी इसमें मिक्स करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये जब तक कढ़ाई में होता रहेगा, मैं आपको पनीर को दिखाता हूँ। ये देखिए, यह पनीर। अभी हम पनीर को हाथों से दबा दबा के इसको थोड़ा सा मैश कर लेंगे। ये देखिए, जैसे पनीर भरता बनाते हैं बिल्कुल सेम वैसे ही। ये देखिए, हमें इसको थोड़ा थोड़ा करके सबको इसी तरह कर लेना है। और ये देखिए दोस्तों, मैंने सारे पनीर को मैश कर लिया है, आप देख सकते हैं। अभी हम हमारा फ्राई किया हुआ प्याज और टमाटर को देखते हैं। ये देखिए, ये भी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें एक एक करके सूखा मसाला डालेंगे। सबसे पहले इसमें डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा मीट मसाला पाउडर। इसको डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए आपके पास अगर ये है तो इसको ज़रूर डालें। ये देखिए दोस्तों, यह गरम मसाला, इसको भी हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। और इन सारे चीज़ों को डालने के बाद इसको भी इसमें मिला के अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
दोस्तों, किसी ने अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरा आने वाला हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार, और नमक को डालने के बाद इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो गया है, इसमें से तेल भी छोड़ने लगा है। अभी हम इसी स्टेज में हमारा सारा पनीर को इसमें डाल देंगे। और हमने सारा पनीर को इसमें डाल दिया है। अब हम इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, जैसे पनीर का भरता बनता है बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही इसको बनाना है। और ये देखिए दोस्तों, इसको थोड़ी देर मिक्स करने के बाद इसका टेक्सचर एकदम चेंज हो गया है और ये बन के रेडी भी हो गया है। अब हम इसका ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया का पत्ता डाल देंगे। ये हमने डाल दिया हरा धनिया का पत्ता। इसको डालने के बाद इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, अभी अच्छी तरह से बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए इसको थोड़ा-थोड़ा करके एक प्लेट में निकाल लेते हैं। दोस्तों, आप अगर चाहें तो इसमें रोटी आराम से खा सकते हैं। ये रोटी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। इन सबको डालने के बाद इसको अच्छी तरह से फैला देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब चलते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये देखिए दोस्तों, ये है टोस्ट। ये आपको मार्केट में किसी भी किराना का दुकान में मिल जाएगा और ये सबके घर में भी होता है। अब हम इसको छोटा-छोटा कर लेंगे और सारे टोस्ट को छोटा-छोटा करने के बाद इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये देखिए, हमने इसको छोटा-छोटा कर लिया है। अब हम इसको मिक्सी में डाल के हल्का सा चला देंगे। ये देखिए, हमने इसको पीस लिया है। ये एकदम चूरा टाइप हो गया है। बिल्कुल इसी तरह ही हमें करना था इसको। अभी हम बनाएंगे घोल। और घोल बनाने के लिए हमने लिया है थोड़ा सा मैदा, ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर यानी कि अरारोट पाउडर। और इन दोनों को डालने के बाद अभी हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। और पानी को डालने के बाद इसको एक चम्मच के मदद से मिला के इसका एक अच्छा सा घोल बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए, इसी तरह हमें इसको मिला लेना है और ये हमारा घोल बन के रेडी हो गया है। अब चलते हैं हमारा नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये देखिए दोस्तों, हमारा पनीर भी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अभी हम हाथों में थोड़ा-थोड़ा सा पनीर लेंगे और इसको दबा दबा के बिल्कुल इसी तरह गोल शेप में बना लेंगे।
मैंने इसको यहाँ पे अंडा शेप में बनाया है। आप चाहे तो इसको राउंड शेप में भी बना सकते हैं, चपटा में बना सकते हैं। ये देखिए, हमारा पहला बन के रेडी हो गया है। अभी हम सेम टू सेम प्रोसीजर में इसी तरह सारे पनीर को बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमने सबको बना के रेडी कर लिया है। अभी हम इसमें से एक एक लेंगे और इसको लेके जो हमारा मैदा कॉर्नफ्लोर का घोल है, इसमें इस तरह से डिप करेंगे। जब हमारा घोल इसके चारों तरफ अच्छी तरह से लग जाएगा, इसको हम लेंगे और हमारा जो टोस्ट का पाउडर है, इसमें इस तरह से लगा देंगे। टोस्ट का पाउडर को इसके चारों तरफ एकदम अच्छी तरह से कोटिंग कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह इसको लगाने के बाद हमें हाथों से थोड़ा दबा लेना है। ये हमारा पहला बन के रेडी हो गया है। अभी हम सेम टू सेम प्रोसीजर में एक एक करके सबको बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए, हमारा दूसरा भी बन के रेडी हो गया है और इसी तरह हमें सबको बना के रेडी कर लेना है। और ये देखिए दोस्तों, हमारा सारा बन के रेडी हो गया है। अभी हम इसको करेंगे फ्राई। और फ्राई करने के लिए हमने तेल को पहले ही गर्म कर लिया था। अभी हम इसको एक एक करके इसमें डालते जाएंगे। हमने फास्ट बैच में तीन ही डाला है। अब जब भी इसको फ्राई करें, गैस को एकदम हाई फ्लो पे रखें, उसके बाद इसको मीडियम फ्लो पे कर दें और एक चम्मच के मदद से इसको उलट पुलट करके इसको चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लें। दोस्तों, आप इसको जब भी कढ़ाई में डालें, इसको थोड़ा सा सेट होने दें, उसके बाद इसमें चम्मच को लगाएं। ये देखिए, इसको थोड़ी देर उलट पुलट करके फ्राई करने के बाद इसका कलर एकदम चेंज हो गया है और ये फ्राई भी हो गया है। अब हम इसको एक छन्नी के मदद से छान के निकाल लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमारा फर्स्ट बैच बन के रेडी हो गया है। अब हम इसको छान के एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है, आप देख सकते हैं। अभी हम सेम प्रोसीजर में एक एक करके सबको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ये हमने सेकंड बैच डाल दिया है। हमने सेकंड बैच में चार डाला था, ये भी फ्राई हो गया है। अब हम इसको भी प्लेट में निकाल लेंगे और एक एक करके हम सबको फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, बाकी बचे को भी हमने फ्राई कर लिया है और यहाँ पे हमारा सारा Paneer Cutlet बन के रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं, ये दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, ये खाने में भी उतना ज़्यादा टेस्टी है। आप इसको घर में बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। चलिए मैं आपको एक पीस चेक करा के भी दिखा देता हूँ ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है। ये देखिए, आप इसका साउंड सुनिए, आप सुन सकते हैं ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है।
चलिए मैं आपको एक पीस को बीच से दो टुकड़ा करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये अंदर से बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसके साथ खाने के लिए मैंने लिया है टमाटर का केचप। आप चाहे तो आपका मनपसंद कोई भी चटनी या सॉस ले सकते हैं। दोस्तों, आज के मेरा Paneer Cutlet का रेसिपी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video friends.